भाकी उटिकेट की तहसील धोलाना में मासिक बैठक, उत्तर प्रदेश के जनपध हापुर के धोलाना तहसील में भारतिय किसान यूनियन टिकेट का मासिक पंचायत की बैठक का आयोजन किया गया। इस मासिक पंचायत की अध्यक्षता गफार चौदरी जिलाकारिकारिली सदस्य ने किया और संचालन महिर्खान ने किया। इस मासिक बैठक मिक्षेत्र के बिजली की जरजलाइन तथा धीली लाइन की समस्या को ले कर बात किया गया। किसानों को गंणा पेमेत में ब्याज दिया जाए इस विश्चे में बात किया गया आवारा पशुओं ने किसानों का जीना मुश्किल कर रखा है आय दिल किसानों के फसल बरबाद कर देते हैं बीते दिनों बारिश और ओलाव रिष्टी से गेहून और सरसों की फसल बरबाद हो गई। जिसका किसान को मुआवचा दिया जाए। आगामी 14 मार्च 2024 को सकेम के आवहान पर जादा से जादा संख्या में लोग दिल्ली जाने पर भी चर्चा की गई। इन सब बातों को लेक के धोलाना तेहसीलदार को ग्यापन सोपा गया। इस मासिक पंचायत में शामिल चौदरी सुंदर सिंग गुर्जर अध्यक्ष ब्लॉक धोलाना। अली नवाज, शाहनवाज, खलीफा हारून, रही स्खान, कलुवा थेकिदार। करुवीर गुर्जर, यश्पाल शिश्पाल, कुल्दीब, त्यागी, चंद्रपाल, दर्जनों लोग शामिल रहे। इसलिए सरकार से नवीदन है, कि सरकार किसानों के बारे में सोचे, और किसानों को कुछ कहने सुनने का मौका भी दे। किसानों पहत्याचार ना हो, ये किसानों की एक जागीर है, किसान नाम का जागीर है, जे जवान, जे किसान, ये नारा हम सुनते आ रहे हैं बड़े तैसिल में लोगों की बहुत से मश्याए हैं अभी आपने देखा होगा पिछले हपते बारिस होई है और बारिस के साथ साथ ओली भी हुए हैं तो ग्याओं की फसल और सर्फन फसल जो बरबाद होगी है और उसके बाद में ही सासन का आदेश भी आया था लेकपाल जी के लोगों नहीं करी है इतने हमारा केड़ना यह है बहुत जल्दी जल्दी अधिकारी जो है आपके माद्रम से हम कह रहे हैं जितने भी अधिकारी आप जो लेके यह अपने खेतों में और गावां में जाकर जो सरवय कराई लेक पल से और किसान को उच्छा दिया जाए दूस हाल हो रहा है और अभी तक आवरा पत्वों के बारे में कोई भी शंग्यान नहीं लिये हैं शंग्यान लिया जाए अन्यथा हम अगली जो पंचाइद आएगी उससे पहले ही हम ब्लोक दोलाना का ताला बंद करतेंगे